अस्सलाम वालेकुम and welcome back to the mother vlogs. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ectopic pregnancy के बारे में। What are the three signs of an ectopic pregnancy, यानी जो प्रेगनेंसी होती है वो बच्चेदानी के अंदर ना होकर बच्चेदानी के मुंह पर या फिर साइड में जो आजू बाजू होती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। मैंने सुना है और थोड़ा बहुत पढ़ा है तभी ये वीडियो बना रही हूँ। मेरा इरादा ना किसी को हर्ट करना ना तकलीफ़ देना है, जस्ट थोड़े बहुत जो एक्सपीरियंस है और जो नॉलेज है वही शेयर करना चाहती हूँ। तो बने रहिए वीडियो में एंड तक, शायद आपको थोड़ी बहुत हेल्प ज़रूर होगी इस वीडियो के ज़रिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। खुदा ना करे कभी किसी के साथ ऐसा हो, सबकी प्रेगनेंसी अच्छी, सेहतमंद, हेल्दी हो और हर माँ की प्रेगनेंसी की जर्नी अच्छी हो और हर माँ को प्रेगनेंसी का और नॉर्मल डिलीवरी का एक्सपीरियंस अच्छा हो। बस यही दुआ है सबके हक़ में। और आप सब बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ, जुड़े रहिएगा हमेशा। यहाँ पर आपको जेन्युइन और ओरिजिनल एक्सपीरियंस बेस्ड वीडियो मिलते हैं। तो मेन सिम्टम्स के बारे में जानते हैं। वजाइनली ब्लीडिंग यानी प्राइवेट पार्ट से ब्लड आना। Vaginally bleeding tends to be a bit different to your regular period, यानी आपके जो पीरियड्स आते हैं उससे थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है। ये पता नहीं, हर एक लेडी का एक्सपीरियंस अलग होता है, तो कैसा डिफरेंट वो एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ मैं। तो नेक्स्ट पॉइंट जो है टमी पेन, यानी पेट में दर्द। You may experience tummy pain typically low down on one side, यानी नीचे का पेट, लो डाउन यानी नीचे के पेट में एक साइड कहीं पर भी दर्द होना पेट में, ये भी एक सिम्टम माना गया है। तो शोल्डर टिप, थर्ड वन जो है शोल्डर टिप पेन, यानी शोल्डर्स में पेन होना। Shoulder tip pain is an unusual pain felt where your shoulder ends and your arms begins, यानी आपके आर्म्स में, शोल्डर्स में भी पेन हो सकता है। कुछ लेडीज़ का एक्सपीरियंस डिफरेंट भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं सेम भी हो, बिकॉज़ हर एक प्रेगनेंसी का एक्सपीरियंस, हर एक मदर का, हर एक लेडी का एक्सपीरियंस और हर एक माँ की जो प्रेगनेंसी जर्नी है वो सेम नहीं होती। इसलिए अगर किसी का एक्सपीरियंस अलग है तो वो अपना एक्सपीरियंस भी ज़रूर शेयर करना, कमेंट बॉक्स खुला है, तो शायद दूसरों की हेल्प हो। यही इंटेंशन से अगर आपका कोई ऐसा एक्सपीरियंस या फिर कुछ भी रहा हो या फिर आपके किसी जान पहचान वाले का एक्सपीरियंस रहा हो तो वो भी एक्सपीरियंस शेयर करना, ताकि और भी जो बहनें मेरे चैनल से जुड़ी हैं उनका एक्सपीरियंस जानकर उन्हें थोड़ी बहुत हेल्प हो। तो फोर्थ पॉइंट है, लास्ट पॉइंट है, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। Discomfort when you going to the toilet, यानी जब आप वॉशरूम जाएं, टॉयलेट जाएं, जब आपको कंफर्टेबल ना हो, डिस्कम्फर्ट हो, इरिटेटिंग हो, कुछ भी ऐसे डिफरेंट और अजीब सा फील हो, तो ये भी एक सिम्टम्स हो सकता है। अगर आपको इनमें से कोई एक भी पेन या फिर तकलीफ़ या फिर कुछ भी ऐसा एक्सपीरियंस रहा है जो डिफरेंट लगे आपको, कॉमन ना लगे, अजीब लगे, तो आप फर्स्ट विज़िट डॉक्टर के यहाँ करना, बजाय वीडियोस देखने के आप डॉक्टर विज़िट करना और अपनी प्रेगनेंसी का खूब ख्याल रखना। वीडियो अच्छी लगी तो do like share subscribe. और आप नेक्स्ट वीडियो कौन से।